हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Neelam's tips and vlog channel पर। नए साल की आप सभी को बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि गाइज आज एक जनवरी दो हज़ार तेईस है, तो यानी कि दो हज़ार तेईस शुरू हो गया है। तो मेरी आप सभी के लिए यही प्रार्थना है कि इस नए साल में आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हों, मनचाही नौकरी, बिजनेस और मनचाही सारी चीज़ें आपको मिले, बहुत सारी खुशियां मिले। इस मनोकामना के साथ, इस विशेष के साथ मैं आज की वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ। सो कि जैसे कि आप जानते हो नया साल है और नए साल पर मेरे चैनल पर नई रेमेडी ना आए ऐसा कैसे हो सकता है। तो आज एक बहुत ही नई रेमेडी मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ।
तो फ्रेंड एक बहुत ही वायरल हैक आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो इस वायरल हैक को आप ज़रूर ट्राई करें और ये आपके बालों के ड्राई फ्रिजीनेस की प्रॉब्लम को दूर कर बालों को बहुत शाइनी और बाउंसी बनाता है।
सो गाइस, इसके लिए आपको एक शैम्पू ले लेना है, कोई भी शैम्पू जो आप अपने बालों को धुलने के लिए यूज़ करते हो, एक या दो सैसे जितना आप यूज करते हो उतना शैम्पू आपको ले लेना है। तो मैं मैंने यहाँ पर एक शैम्पू ले लिया है और इसका सारा शैम्पू मैं इसमें एक्सट्रैक्ट कर दूँगी। तो नीम शैम्पू है तो आपके Dandruff के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो जो भी शैम्पू आपके पास आप वो ले सकते हो। सो गाइस, इसमें डालना है आपको एक चम्मच कॉफ़ी, कोई भी कॉफ़ी आप ले सकते हो, दो रुपये वाला सैसे मैं इसमें डाल दे रही हूँ। कॉफ़ी जो होता है हमारे बालों को सिल्की स्मूथ बनाने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, तो आप एक बार इसका यूज़ ज़रूर करें, आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा, आपके बालों के ड्राइनेस फ्रिजनेस ज़रूर दूर होगी। सो गाइस, उसके बाद आपको इसमें डाल देना है एक चम्मच से दो चम्मच एलोवेरा जेल। तो एलोवेरा जेल अगर फ्रेश है तो आप फ्रेश ले सकते हो, बहुत ही बेहतरीन होता है हमारे बालों हमारे बालों को सिल्की स्मूथ बनाने में। तो कॉफ़ी और एलोवेरा जेल शैम्पू के साथ मिलाकर लगाने से आपके सर का जो Dandruff है वो भी दूर होता है, आपके सर का Dandruff भी दूर होता है और आपके बाल बहुत ज़्यादा सिल्की स्मूथ होते हैं, बालों में बहुत अच्छी चमक आती है, बाल हेल्दी भी होते हैं और आपके बालों को अच्छी ग्रोथ भी होती है। सो गाइस, ये नुस्खा हमारा बनकर रेडी हो गया है। इससे आपको अपने बालों को धुलना है। इसे लगाकर कम से कम डेढ़ या दो मिनट तक अपने स्कैल्प के अच्छे से हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। उसके बाद आपको अपने बालों को पानी से वॉश कर लेना है। इसी तरह से आप इसका दो बार, जिस तरह से एक बाल धुलने के लिए यूज करते हैं उसी तरह दो बार आप इसका यूज अपने बालों को अगर धुलोगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा सिल्की स्मूथ होंगे, बहुत ही शाइनी होंगे, बालों में बहुत अच्छी चमक आएगी। और आपके बाल सर्दियों में अगर ड्राई फ्रिजी होती है तो ड्राई फ्रिजी की प्रॉब्लम आपके बालों की दूर होगी, बालों में बहुत अच्छा बाउंस आएगा। बहुत ही वायरल हैक है गाइज ये कॉफ़ी और शैम्पू को अपने बालों में लगाने का। तो इस वायरल हैक को ज़रूर ट्राई करें और वीडियो को अभी कभी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इस तरह से आप अगर अपने बालों को धुलते हो तो आपके बाल हमेशा सिल्की और स्मूथ रहते हैं, फ्रिजनेस नहीं होती है, बाल बहुत हेल्दी और शाइनी रहते हैं, बाउंसी रहते हैं। तो आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा इस तरह पानी भी मिला सकते हो जिससे ये थोड़ा लिक्विड ही हो जाए। तो आप इसको दो बार अपने बालों को धुलने के लिए यूज कर सके, यानी एक बार आप धुल के अपने बालों में जो भी एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह है वो निकाल देते हो, फिर दोबारा से आप इसको यूज कर सकते हो, जिससे आपके बाल पूरी तरह क्लीन हो जाएंगे, बालों में बहुत अच्छी चमक आई आएगी, बहुत बाल आपके बाउंसी होंगे।
तो फ्रेंड ये कॉफ़ी और एलोवेरा शैम्पू का ये हैक बहुत ज़्यादा वायरल है, तो इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए। शैम्पू तो हमारे बालों को क्लीन करता ही है, लेकिन एलोवेरा और कॉफ़ी हमारे बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की स्मूथ बनाने का काम करता है। कॉफ़ी जो होता है हमारे स्कैल्प को क्लीन करता है, स्कैल्प के Dandruff को रिमूव करने में हेल्प करता है, हमारे बालों की चिपचिपाहट को दूर करके हमारे बालों को बाउंसी और एक एक बालों को खिला खिला बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। एलोवेरा हमारे बालों को सॉफ्ट और शाइनी बनाता है, नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। इस तरह से अगर आप शैम्पू में एलोवेरा और कॉफ़ी को मिलाकर अगर अपने बालों को धुलते हो तो आपके बाल सिल्की और बाउंसी होते हैं। तो आप इसको जब भी आप जब भी आपको चाहिए कि आपके बाल बहुत सिल्की हो, बाउंसी हो, बालों में बहुत अच्छी चमक आए, या फिर सर्दियों में आपके बाल बहुत ड्राई फ्रिजी होते हैं, तो आप इस नुस्खे का ज़रूर इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। और Neelam tips and blog channel पर बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोज़ हैं गाइस, उन्हें भी ज़रूर देखिए गाइज। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।